JAI HIND दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जनवरी 2024 से महँगाई भत्ता 50% के पार, बढ़ेंगे भत्ते या फिर Basic Pay, और Monthly कितना होगा फायदा? ये सवाल इसलिए है क्योंकि आजकल सोशल मीडिया में भी ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है और बहुत सारे मेरे व्यूवर्स के भी ये कमेंट्स हैं। उनके कमेंट्स यही हैं बार-बार। किसी ने कहा है क्या जनवरी 2024 से मिलने लगेगी बढ़ी हुई Basic Pay? एक मेरे व्यूवर्स ने पूछा है, दूसरे ने पूछा है महँगाई भत्ता 50% बढ़ने के बाद Basic Pay में मर्ज होगा क्या? अगला सवाल पूछा है जनवरी से हमारी कितनी Basic Pay हो जाए हो जाएगी? और एक सवाल ये है क्या बढ़ी हुई Basic Pay पेंशन भोगियों को भी फायदा होगा? मतलब यानी कि लोगों को ये लग रहा है कि जैसे 50% महँगाई भत्ता पार हो जाएगा तो क्या वो Basic Pay में मर्ज हो जाएगा? और इस तरह की सोशल मीडिया पर भी, न्यूज़पेपरों में भी खबरें हैं जो कि आप देखेंगे। यहाँ आपके सामने ये एक देखिए रिपोर्ट है, 50% DA merger with basic pay in 7thpaycommission, इस तरीके से लिखा है। और उन्होंने लिखा है कि in the year 2024 it is anticipated that the Dearness Allowance DA will reach a significant milestone of 50%, यानी 50% पर ये पहुंच जाएगा जनवरी 2024 से। This raises the question of what implication this will have for central government employee, यानी कि इसका central government के केंद्रीय कर्मचारियों पर कितना महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा और क्या प्रभाव पड़ेगा, इस तरीके से ये क्वेश्चन है। अब यहाँ देखिए, जब आप देखते हैं कि 2004 में यानी कि 2004 में जब महँगाई भत्ता 50% को पार कर गया था तो उस समय उसको Basic Pay में मर्ज कर दिया गया था। ये fifth pay commission, fifth central pay commission का रिकमेंडेशन था उस समय, लेकिन 7thpaycommission का ऐसा कोई रिकमेंडेशन नहीं है। आपका महँगाई भत्ता आपकी Basic Pay में मर्ज नहीं होगा, ये क्लियर है। लेकिन अभी देखिए 50% DA के सपोर्ट में क्या कहा गया है, चार महीने के उच्चतम स्तर पर पहुँची खुदरा महँगाई, खाने पीने की चीज़ें हुई महँगी, यानी जो चार महीने, पिछले चार महीने का जो महँगाई का जो ट्रेंड चल रहा है वो बढ़ते ही जा रहा है। यानी सितंबर के महीने में 5.02% थी, अक्टूबर में 4.87, थोड़ी सी डाउन हुई, लेकिन नवंबर में ये 5.55% पर पहुँच गई, जो कि अब आपके दिसंबर के महीने में ये बढ़कर पहुँच गई है 5.69% पर, यानी कि अभी तक ये पिछले चार पाँच महीने के पीक पर है। तो इस बार जो आपका सूचकांक आने वाला है, अखिल भारतीय उपभोक्ता सूचकांक दिसंबर महीने का, जो कि आपको अब से 15-16 दिन के बाद मिलेगा, जिसके बाद आपका फाइनल महँगाई भत्ता क्लियर हो जाएगा, तो वहाँ ये बढ़कर आने की गुंजाइश है, पूरी पूरी संभावना है। और जब वो बढ़ जाएगा तो इसका आपके ऊपर क्या असर पड़ेगा वो देखिए। और वो असर कुछ इस तरीके से होगा, जब आपका महँगाई भत्ता 50% को क्रॉस कर जाएगा तो उस समय आपका H R A house rent allowance बढ़ जाएँगे, और वो कितने हो जाएँगे, एक्स सिटी के लिए 30%, वाई सिटी के लिए 20%, जेड सिटी के लिए 10%। आपका चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस बढ़ जाएगा, जो अभी आपको बाईस सौ पचास रुपये मिल रहा है वो बढ़ के मिलने लगेगा अट्ठाईस सौ बारह रुपये पचास पैसे। और आपका जो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है दिव्यांग बच्चों के लिए वो पैंतालीस सौ रुपये जो पर मंथ अब आपको मिल रहा है वो बढ़ के हो जाएगा आपका छप्पन सौ पच्चीस रुपये। और जो आपका हॉस्टल सब्सिडी आपको मिल रही है छः हज़ार सात सौ पचास रुपये, वो बढ़कर हो जाएगी आठ हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे। और जो स्पेशल चाइल्ड केयर के लिए तीन हज़ार रुपये पर मंथ मिल रहे हैं वो बढ़ के आपके हो जाएँगे सैंतीस सौ पचास रुपये। इसी तरीके से आपका जो रिटायरमेंट के टाइम पे ग्रेजुएटी की जो अपर सीलिंग लिमिट है 20 लाख रुपए की, उसमें 5 लाख की बढ़ोतरी होके वो हो जाएगी आपकी 25 लाख रुपए। और आपका जो ड्रेस अलाउंस, आपको जो ड्रेस का भत्ता मिलता है, अभी मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर जिनको दस हज़ार रुपये मिल रहा है वो बढ़ के हो जाएगा साढ़े बारह हज़ार रुपये, यानी कि यहाँ पर भी 25% की इस तरीके से बढ़ोतरी होगी। और जो आपको TA, transport on personal effect, transportation और पर्सनल इफेक्ट जो अभी आपको मिल रहा है, यानी 6000 किलोग्राम वजन के लिए पे लेवल सिक्स टू पे लेवल सिक्स एंड एबव जो आपको पचास रुपये पर किलोमीटर मिल रहा है, ये बढ़ के आपका हो जाएगा बासठ रुपये पचास पैसे पर किलोमीटर। और पे लेवल फाइव वालों के लिए जो अब तक पच्चीस रुपये मिल रहा है, ये आपका बढ़ के हो जाएगा सवा इकतीस रुपये। और जो पे लेवल फोर एंड उससे नीचे वालों को जो अब तक आपको पंद्रह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से मिल रहा है, वो फिर आपको मिलने लगेगा पौने उन्नीस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से। इस तरीके से आपका जो माइलेज अलाउंसेस है, जो आपके जैसे आप कहीं अपनी कार से, टैक्सी से ट्रैवल करते हो तो आपको चौबीस रुपये पर किलोमीटर का चार्ज मिलता है, तो अब आपको चौबीस की जगह तीस मिलने लगेगा। और जिनको अपने स्कूटर से या रिक्शा से जो जर्नी करते हैं और जिनको बारह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से चार्ज मिलता है, उनको मिलने लगेगा पंद्रह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से। इसी तरीके से आपके जो इंटाइटलमेंट हैं, किसी कोर्स पे जाते हो उस तरीके से, तो यहाँ आपके अलाउंसेस में ये वृद्धि हो जाएगी। तो आपको ये क्लियर होगा कि आपका 50% DA बढ़ने के बाद में आपकी Basic Pay में मर्ज नहीं होगा, बल्कि आपको ये नौ दस जो अलाउंसेस हैं ये आपके बढ़ के मिलने लगेंगे। और ये कंफर्म है कि आपका 99.9% January 2024 से इम्प्लीमेंट हो जाएगा, लागू हो जाएगा, क्योंकि महंगाई दर के जो आंकड़े हैं, जो अब आपका अखिल भारतीय उपभोक्ता सूचकांक आने वाला है, वो 50% को क्रॉस कर जाएगा। तो दोस्तों ये थी जानकारी महंगाई भत्ता और उससे रिलेटेड जो आपके अलाउंसेस बढ़ेंगे उसके संदर्भ में। फिर मिलेंगे आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई किसी अन्य जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए JAI HIND, JAI BHARAT.